गाइस आप सभी को याद होगा, दो महीने पहले हम आप लोगों के लिए लाए थे asics Jolt 2 का रिव्यू, जो कि आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया था। एंड इसी रीज़न से आज हम उस रिव्यू का अपग्रेडेड वर्जन यानी कि jolt 3 का रिव्यू एंड unboxing करने जा रहे हैं। देखते हैं दोनों में क्या डिफरेंस है एंड बात करेंगे पूरी डिटेल में। पर उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना एंड कंटेंट थोड़ा बहुत समझ आए तो सब्सक्राइब कर देना, बेल नोटिफिकेशन दबा लेना ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस आउट ना कर जाएँ। एंड चलिए एक लुकआउट मार लेते हैं आज के बॉक्स की ओर। तो यहाँ पर आपको वही सिंपल सा बॉक्स प्रोवाइड होगा जिसके इस तरफ में model name, size and pricing दे रखी है, जिनके बारे में हम फर्दर बात करेंगे वीडियो के एंड में। तो चलिए बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो फाइनली गाइस आप लोग देख सकते हैं asics Jolt 3 एंड इनका एक क्विक लुक मैं आप लोगों को दे देता हूँ। तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं शू के बिल्ट इन डिज़ाइन के ऊपर। कलर की बात करी जाए तो इस डिज़ाइन के अलावा भी आपको यहाँ पर कुछ 11 डिफरेंट कलर्स में ये शू देखने को मिल जाएंगे, जिनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप वहाँ से उनको चेकआउट कर सकते हैं। स्पेसिफिक इस शू की बात करें तो यहाँ पर आपको blue, white and black colour का एक बढ़िया सा कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है, जो कि मुझे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। अब बात करते हैं शू के स्पेसिफिक आउटर डिज़ाइन के बारे में। तो हर asics की तरह यहाँ पर भी सेम पैटर्न्स को फॉलो कर रखा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो asics का लोगो है वो पूरा सिंथेटिक का बनाया गया है एंड इसकी क्वालिटी यहाँ पर अच्छी दे रखी है। इनर लेयर की बात करें तो वो यहाँ पर पूरा मैश का बनाया गया है, जिसकी क्वालिटी अच्छी दे रखी है एंड इसी के कारण यहाँ पर आपकी ब्रीदिंग एकदम प्रॉपर हो जाएगी एंड आपको यहाँ पर कोई भी स्वेटिंग को लेकर प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। वहीं अगर मैं शू को टर्न करूँ तो इस तरफ भी सेम डिज़ाइन एंड पैटर्न्स को फॉलो कर पा रहा हूँ। अब बात करते हैं शू के स्पेसिफिक बैक के ऊपर। तो बैक को इस पर थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाया गया। यहाँ पर आपको लाइनिंग पैटर्न देखने को मिलेंगे नियॉन कलर में एंड एकदम सेंटर में यहाँ पर कुछ डॉटेड पैटर्न्स भी फॉलो करे गए। बेल्ट यहाँ पर आपको एकदम सेम सिंथेटिक देखने को मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट ले लेते हैं हम इस शू के बैक सोल के ऊपर। तो बैक सोल का डिज़ाइन यहाँ पर काफ़ी डिफरेंट एंड यूनिक दे रखा है। अप टू डाउन वेरिएशन में आपको कुछ ब्लॉक पैटर्न्स देखने को मिलेंगे एंड बचे हुए पोर्शन में यहाँ पर लाइनिंग पैटर्न फॉलो कर रखा है। एकदम सेंटर में आपको यहाँ पर asics का लोगो भी देखने को मिल जाएगा। मटेरियल की बात करें तो वो यहाँ पर ईवा प्रोवाइड कर रखा है, जिसकी क्वालिटी मुझे अच्छी लगी है। मैं एक बार आप लोगों को इसका बैक सोल भी प्रेस करके दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, अगर मैं यहाँ पर कहीं पर भी प्रेस कर रहा हूँ सोल एरिया में तो वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। And apart from all of this, इस शू में मेटा क्लच टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रखा है, जो कि इसकी हील सपोर्ट को इम्प्रूव करता है एंड स्टेबिलिटी लाएगा रनिंग के दौरान। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम लेते हैं इसके साइड सोल के ऊपर, तो साइड सोल का डिज़ाइन भी यहाँ पर थोड़ा बहुत सिमिलर है। लाइनिंग पैटर्न आपको देखने को मिलेगा लेफ्ट टू राइट ट्रांजिशन में एंड एक बार मैं आप लोगों को साइड सोल भी प्रेस करके दिखा देता हूँ।
तो साइड सोल प्रेस करने पर कंपेरेटिवली सॉफ्ट है क्योंकि यहाँ पर कोई भी एडिशनल लेयर प्रोवाइड नहीं कर रखी है। एंड साइड सोल को यहाँ पर आउटर से स्टिच कर रखा है ताकि ये ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहे। वहीं अगर मैं शू को टर्न कर रहा हूँ तो इस तरफ भी same physical overview find out कर पा रहा हूँ। सोल हाइट की बात करें तो वो यहाँ पर कुछ 1.7 इंच दे रखी है। अगला पॉइंट ले लेते हैं हम इसके लेसेस के ऊपर। तो यहाँ पर आपको राउंड लेसेस प्रोवाइड कर रखे हैं जिसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी ठीक ठाक लगी है। एंड पीछे की ओर आपको एक और asics का लोगो देखने को मिल जाएगा। तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं शू के इनर सोल के ऊपर। तो यहाँ पर आपको asics का ओरिजिनल इनर सोल देखने को मिलेगा, जिसको मैं एक बार आप लोगों को निकाल के दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सिंगल लेयर प्रोवाइड कर रखी है रबर की, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है in terms of quality. And secondly यहाँ पर फॉर्मिंग का इस्तेमाल नहीं कर रखा है, जो कि एक रनिंग शू के लिए परफेक्ट है। क्योंकि अगर हम कोई भी रनिंग शू की बात करें तो उनका सबसे मेन टारगेट होता है परफॉर्मेंस एंड स्टेबिलिटी, जो कि फॉर्मिंग के कारण थोड़ा बहुत अनस्टेबल हो जाता है एंड परफॉर्मेंस भी उतना खास नहीं मिल पाता है। सेकेंडली यहाँ पर सरफेस प्लेन करने के लिए एक सिंथेटिक की लेयर प्रोवाइड कर रखी है, जिसको मैं एक बार आप लोगों को प्रेस करके दिखा देता हूँ। And not only this, comfort को थोड़ा बहुत मेंटेन करने के लिए अपर वाले पोर्शन में भी फॉर्मिंग कर रखी है, जो कि प्रेस करने पर काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, तो नो डाउट आपको कंफर्ट अच्छा मिलेगा। एंड मुझे कुछ इस तरफ डिफरेंट कंट्री के साइजेस देखने को मिलते हैं, जो कि परचेस के टाइम हेल्पफुल रहेंगे। अगला पॉइंट ले लेते हैं हम इस शू के वेट को लेकर। तो यहाँ पर आपको एक शू का वेट देखने को मिलेगा कुछ 255 ग्राम्स का, जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। एंड बिलीव मी गाइस, इसी वजह से आपको रनिंग में बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा। एंड नॉट ओनली दिस, यहाँ पर दोनों शू का कंबाइंड वेट 550 ग्राम से भी कम है, तो चलते टाइम आप लोगों को ये शू फील भी नहीं होने वाले। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम ले लेते हैं शू के फ्लेक्सिबिलिटी टेस्ट को लेकर, तो एक बार मैं आप लोगों को इस शू को फ्लेक्स करके दिखा देता हूँ सभी एंगल से। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इस शू को अगर मैं कहीं पर भी टर्न ट्विस्ट या फिर बेंड कर रहा हूँ तो मुझे सिर्फ फ्लेक्सिंग के टाइम यहाँ पर माइनस स्ट्रेच मार्क्स देखने को मिलते हैं साइड सोल में। एंड उसके अलावा यहाँ पर मुझे कोई भी ऐसे हैवीली स्ट्रेच मार्क्स देखने को नहीं मिलते हैं। इवन जब भी मैं फ्लेक्स नहीं कर रहा हूँ उस टाइम पे तो बहुत ही कम हो जाते हैं। आउटर की बात करें तो यहाँ पर भी ओपनली स्ट्रेच मार्क्स तो बन रहे हैं, बट ये टेम्प्रेरी रहेंगे मैश होने के कारण। तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं शू के वॉकिंग एंड रनिंग टेस्ट के बारे में। वॉकिंग की बात करी जाए तो एज एक्सपेक्टेड यहाँ पर मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा है। एंड पर्सनली गाइस इस शू को मैं अराउंड कुछ दो से तीन हफ्ते पहले से टेस्ट करता आ रहा हूँ एंड अभी तक तो मुझे यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी। हालांकि यहाँ पर मुझे कंफर्ट कुछ इतना खास नहीं लगा है। नेक्स्ट पॉइंट ले लेते हैं शू के रनिंग टेस्ट के ऊपर। तो रनिंग टेस्ट यहाँ पर मैंने दोनों ही सरफेस पे परफॉर्म करके देखा and believe me guys running performance तो यहाँ पर एकदम अच्छा आया, बट थोड़ी बहुत प्रॉब्लम भी मैंने यहाँ पर फेस करी। जैसे कि इस शू को पहनकर जब भी मैं वेट सरफेस पे रन कर रहा था उस टाइम पर शूज़ काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी हो रहे थे। एंड बिलीव मी गाइस आप लोग इस शू को ट्रैकिंग में यूज़ नहीं कर सकते हैं। एंड उसके अलावा अगर आप लोग को ट्रैक पर रन करना है तो उसके लिए ये कंपैटिबल है। फिटिंग की बात करें तो ये शू एग्जैक्टली फिट थे मेरे साइज़ से, मुझे यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करने पड़े। जंप टेस्ट की बात करें तो एक बार मैं आप लोगों को इस शू में जंप करके दिखा देता हूँ।
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं स्ट्रेच मार्क्स यहाँ पर यूजुअल से थोड़े से ज़्यादा क्रिएट हो रहे हैं। हाँ, शूज़ तो स्टेबल है तो आप लोग इंडोर एक्टिविटी में यूज़ कर पाएंगे। नेक्स्ट एंड फाइनली बात कर लेते हैं इस शू के प्राइसिंग एंड वर्डिक्ट के ऊपर। ये शू पड़ा था मुझे एक्जैक्टली थ्री थाउजेंड रुपीज़ का, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी, आप वहाँ से इसको परचेस कर सकते हैं। सेकेंडली अगर मैं बात करता हूँ इसके वर्डिक्ट के ऊपर, तो हर कोई asics का शूज़ के रनिंग परफॉर्मेंस के ऊपर लेता है एंड ट्रूली गाइस यहाँ पर जो परफॉर्मेंस आया वो बहुत ही अच्छा है। सेकेंडली इस शू का काफ़ी मल्टीपर्पज़ यूज़ है, जैसे कि आप लोग इस शू को पार्टी वगैरह या फिर कोई भी कैजुअल यूज़ में ले सकते हैं। Apart from all of these, इस शू में मेटाक्लच टेक्नोलॉजी का भी यूज़ कर रखा है जो कि काफ़ी सॉफ्टली प्रेस करता है एंड ये आपकी हील सपोर्ट एंड स्टेबिलिटी को इंप्रूव करता है ताकि आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहे। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहाँ पर आपको थोड़े टाइम की वारंटी भी मिल जाएगी, तो अगर आपका शू कहीं से भी डैमेज हो जाता है या फिर कोई भी प्रॉब्लम आते हैं तो आप उसको इजीली सॉर्ट आउट कर पाएंगे। तो गाइस अगर आप लोगों को मेरा कंटेंट अभी तक में थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक कर देना वीडियो को, सब्सक्राइब कर देना चैनल को एंड कमेंट सेक्शन में बताइए आप सभी के थॉट इस शू को लेकर। मिलते हैं आप सभी से अगली unboxing में।